नमस्कार दोस्तों, हरियाणा के एक छोटे से गांव में हाल ही में एक ऐसी चर्चा सुनने को मिली है जिसे सुनकर सभी लोग अचंभित हो रहे हैं। यहाँ बताया जाता है कि रेलवे ट्रैक के नीचे एक इच्छाधारी नाग की मौत हो जाती है। तब इसकी नागिन ने जो किया उसे सुनकर सभी के होश उड़ गए। आइए इस घटना को शुरू करने से पहले अगर आप भी महादेव के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में एक बार हर हर महादेव जरूर लिखें। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ को देवों के देव महादेव कहा जाता है और उन्हीं की कृपा से सारी सृष्टि चल पाती है। वर्षों की तपस्या करने के बाद में भगवान भोलेनाथ की कृपा से ही इच्छाधारी नाग नागिन नागमणि प्राप्त कर पाते हैं। जब नाग नागिन नागमणि को प्राप्त कर लेते हैं तो वो कोई भी रूप धारण कर सकते हैं और कहीं पर भी आ जा सकते हैं और कोई भी भारी से भारी चीज़ उठा सकते हैं। हरियाणा के एक छोटे से गांव चिरकुला नाम में एक रजनी नाम की लड़की अपने माँ बाप के साथ में रहा करती थी। रजनी के अंदर सबसे बड़ी खास बात यह थी कि वो किसी भी गलत काम का विरोध किया करती थी और हमेशा सभी लोगों की मदद किया करती थी। इसी कारण से रजनी हमेशा कॉलेज में सबसे अच्छी लड़की मानी जाती थी और उसके बहुत सारे दोस्त बन जाते हैं। ये घटना आज हम जो आपको सुनाने जा रहे हैं ये रजनी के 20 साल पीछे की है। जब रजनी लगभग 4-5 साल की थी तो वो अपने घर के आंगन में खड़े होकर के दूध पी रही थी। रजनी के किसी कारण से दूध नीचे गिर जाता है। रजनी के घर के पास में ही एक झाड़ी थी। उस झाड़ी में एक इच्छाधारी नाग नागिन का जोड़ा रहा करता था। वह इच्छाधारी नाग नागिन उस दृश्य को देख रहे थे। रजनी वहां से चली जाती है और इच्छाधारी नाग नागिन आ जाते हैं और उस गिरे हुए दूध को पीने लग जाते हैं। यह दृश्य जब रजनी ने देखा तो वो नित्य प्रतिदिन उन नाग नागिनों के लिए दूध रख करके जाती है। नाग नागिन उसे बड़े खुश होते हैं और नित्य प्रतिदिन रजनी के हाथ से दूध पिया करते हैं। एक दिन नाग नागिनों ने सोचा कि रजनी चाहे कितनी भी मुसीबत में हो या कोई भी रजनी का काम हो, हम उसको अवश्य करेंगे। और रजनी की मदद करने के लिए नाग नागिन अपने मन में ठान लेते हैं। ऐसे ही समय गुजरता गया। एक दिन रजनी पढ़ने के लिए अपने कॉलेज में जा रही थी तो रजनी ने देखा कि कुछ लड़के इकट्ठे होकर के एक लड़की को छेड़ रहे थे, परंतु कॉलेज के लिए और भी लोग जा रहे थे। चुपचाप नीचे की तरफ मुंह करके निकलते जा रहे थे, परंतु ये सब कुछ रजनी से देखा नहीं गया और वो जा कर के उन लड़कों के बीच में कूद जाती है और उस लड़की को बचाने लगती है। रजनी ने उस लड़की की उन लड़कों से जान बचा दी। वो लड़की सीधे अपने कॉलेज चली जाती है। तभी रजनी के कुछ फ्रेंड्स कहने लगते हैं, रजनी कुछ दिन आप संभल के रहना, इन लड़कों में गांव का एक जो मुखिया है उसका एक सबसे बड़ा लड़का वो भी इस लड़की को छेड़ रहा था और इस बात के लिए वो तुमसे अवश्य बदला लेकर के रहेगा। रजनी ने कहा, कोई टेंशन मत लो, मैं अपने आप सब कुछ देख लूँगी। दोस्तों, तकरीबन इस बात को एक महीना हो जाता है और वो लड़के रजनी के इंतज़ार में हमेशा उसका पीछा करते रहते हैं। एक दिन रजनी कॉलेज से लेट हो जाती है और निकलते वक्त उसके सारे फ्रेंड्स जा चुके थे।
रजनी अकेली रह जाती है। रजनी रास्ते से आ रही थी, तभी उसको वो लड़के मिल जाते हैं और रजनी को अकेला देख करके रजनी को उठा ले जाते हैं और ले जा करके जंगल की तरफ ले जाते हैं। जैसे ही वो लड़के रजनी को जंगल के अंदर ले गए तो वही इच्छाधारी नाग नागिन का जोड़ा जो कि रजनी के हाथ से दूध पिया करता था, अचानक से वहाँ पहुँच जाता है और रजनी को देख करके उसे बचाने की कोशिश करने लगता है। उस इच्छाधारी नाग नागिन के जोड़े ने रजनी को उन लड़कों से बचा दिया, परंतु उन लड़कों ने नाग नागिन को मारना चाहा। तभी एक लड़के ने पत्थर उठा करके नाग के सिर पर मार दिया। नाग की तुरंत मौत हो जाती है। ऐसे तैसे करके नागिन वहां से भाग जाती है और जाकर के एक झाड़ी में छुप जाती है। पास में ही एक रेलवे ट्रैक था। उन लोगों ने इस नाग को उठाया और रेलवे पटरी पर डाल दिया। नागिन ये दृश्य बैठ करके देख रही थी और काफ़ी तेज़ी से रुदन कर रही थी। नागिन ने साथ ही साथ ठान लिया कि मुझे इन लड़कों से अवश्य बदला लेना है। दोस्तों, वो लड़के उस नाग को उस रेलवे ट्रैक पर डाल करके और अपने घर की तरफ चले जाते हैं। रात्रि हो जाती है और रात्रि में अपने घर में आराम से सो रहे होते हैं। तभी वो नागिन उन लड़कों के पास पहुंच जाती है और एक एक करके सबको डस लेती है। दोस्तों, इंसान से ज़्यादा अच्छी वफादारी तो जानवर भी करते हैं और इसी वफादारी की वजह से रजनी की इज्जत बच गई। दोस्तों, जानवर कभी बुरे नहीं होते हैं, परंतु उन्हें बुरा समझा जाता है। अगर आप जानवरों के साथ में वफादारी करोगे तो जानवर मरते दम तक आपकी अवश्य मदद करेंगे। दोस्तों, आपको ये हमारी घटना अगर अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में एक बार हर हर महादेव ज़रूर लिखें। हर हर महादेव।